वेल्कम बेक टो मैं चैनल आज मैं आप सब के लिए फिर से एक आई मेकप लगया ही हूँ यह ब्लू एंड पर्पल और गोल्ड न तीनो कलर है इसमें तो आप किसी भी ट्रेस के साथ इसे वेयर कर सकते हैं तो चेली स्टार्ट करते हैं वीडियो को कि सब से पहले मैंने अपर लाइट पिंग कलर का शेड की किया है उसको अपने शलाइंड पर प्रपल कलर और पर अच्छा करना है ऑन अपर पिर में अपने कट क्रीज लांड देरहें यहां में और यह कंसीलर में यूज कर रही हूं कह रही हूं इसको अपनी करीस इफेक्ट देने के लिए मैं इस तरह से लगा रहा हूं इससे काफी सुंदर सा इफेक्ट आ जाता है आईशेडों में आप देख सकते हैं सो इस तरह से मैं कट ग्रीज एफेक्ट दे रही हूं और इसके ऊपर में थोड़ा सा पाउडर जलूर से लगाऊंगी और फिर में यहां पे ब्लू आइशेडों ले रही हूं बहुत ही प्यारा शेड है यह ब्लू आइशेडों का आप देख सकते हो स्काइब लू कलर का है सो इसको पूरे जहां पर मैंने कंसीलर अप्लाई किया है वहां पर मैं अप्लाई कर रही हूं इसको आप आगे जरूर से देखेगा कि बहुत सुंदर एफेक्ट आने वाला है और यह जो परपल अन ब्लू कलर का शेड है आप किसी भी पार्टी किसे भी ओकेशन में आप ट इसी है बहुत आसानी से आप कर पाएंगे और इसके बाद में थोड़ा सा सिमरी आइसेटो लगा के और इसके ऊपर में थोड़ा सा गीटर अप्लाई कर दिए हूं ताकि पार्टी लूप आ जाए और आइलाइनर किने में एलिटिन का लिक्वीड आइलाइनर यूज कर दि और आइस की इनर कॉर्णर तक में अप्लाई करूंगी आइलाइनर को ताकि अपनी आइस जो है थोड़ी सी लॉंग दिखे जिसकी आइस बहुत जाता छोटी है वो यह ट्रिक्स ट्राइक कर सकते हैं सो लोल अश्टेंड में में आइलाइनर अप्लाई कर रही हूं इसके ब काजल लगा रही हूं और आइलेज जो है मैं ऑफ केमरा लगा रही हूं सो इसके बाद जो कट क्रीज लाइन था वहां पर मैं गोल्डन शेड का आइलाइनर यूज कर रही हूं सो इस इस टा फाइनल लुक आप सभी को आज की वीडियो पसंद आये और यह लूक अगर आप कोई स्पेशल मेकप लूग है आई लूग तो प्लीज मुझे कमें लिख के बताएगा मैं जरूर से ट्राइ करूंगी वीडियो बनाने का सो थैंक्स फो वचिंग गाईज मिलती हूं अपने अगले ट्यूट्योरियल पे तब तक के लिए बाबाई